दोस्तों C++ के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम कवर करने वाले हैं कंडीशनल स्टेटमेंट टर्म को। अब देखो, अगर हम बात करें C++ की या किसी भी लैंग्वेज की, तो हर एक लैंग्वेज में आपको प्रोग्राम क्रिएट करने के लिए डिफरेंट लॉजिक्स को अटेम्प्ट करना होता है और उन लॉजिक्स में अप्लाई किया जाता है कंडीशनल टर्म को। इसीलिए कंडीशनल टर्म आपका क्लियर होना और उसमें आपकी पकड़ होना दोनों ही बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के इस वीडियो की हम बात करें तो आज के इस वीडियो में हम कंडीशनल स्टेटमेंट टर्म के बिहाफ पे if statement, else statement और एल्स if statement को प्रॉपर तरीके से समझेंगे with proper syntax and with proper practical. So make sure कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो और C++ का कोर्स आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे सबसे पहला टर्म ये क्लियर करते हैं कि कंडीशनल स्टेटमेंट होता क्या है। देखो नॉर्मली अगर आप यहाँ डेफिनेशन टर्म में देखो तो C++ has different conditional statement. This statement allows you to apply logics based on different condition. अब यहाँ पे कंडीशन का टर्म समझो, जैसे कि मान लो कि हम कोई प्रैक्टिकल कर रहे हैं और प्रैक्टिकल ऐसा है जिसमें हमें एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें हमसे ये बोला गया है कि भाई अगर इस पर्सन की एज 18 साल है या 18 साल से ज्यादा है तो ये वोट डाल सकता है, यानी कि वोटर है। और अगर इसकी एज 18 साल से कम है तो ये वोट नहीं डाल सकता, यानी कि नॉन वोटर है। तो यहाँ पे एक पॉइंट समझो कि हमने एक लॉजिक क्रिएट किया। लॉजिक क्या है कि भाई 18 साल से ऊपर है तो वोटर और 18 साल से नीचे है तो नॉन वोटर। और इस लॉजिक को अटेम्प्ट करने के लिए हमने कंडीशन दे दी। कंडीशन क्या है कि इसकी एज इक्वल टू या ग्रेटर देन होनी चाहिए 18। तो ये चीज क्या है, हमारी कंडीशन है। तो इन्हीं तरीके की कंडीशंस को अप्लाई करने के लिए कंडीशनल स्टेटमेंट का यूज किया जाता है, जिसके बिहाफ पर आप एक ट्रू वैल्यू और एक फॉल्स वैल्यू पे पहुंच पाते हो। जिस तरीके से हमारा ये कंडीशन है, अगर ये फुलफिल हो जाता है तो ट्रू वैल्यू क्या हुई, वोटर, और अगर ये कंडीशन फुलफिल नहीं होती तो फॉल्स वैल्यू क्या हुई, नॉन वोटर। तो कंडीशनल स्टेटमेंट के बिहाफ पे आप एक ट्रू और एक फॉल्स वैल्यू पे पहुंच पाते हो। अब अगर हम बात करें C++ में तो यहाँ पे डिफरेंट कंडीशनल स्टेटमेंट्स है, जैसे कि एक one of the popular if statement, इसी का जो पार्ट ऑफ है वो है else statement. फिर हम सीखेंगे एल्स if statement और इन तीनों से थोड़ा सा अलग है स्विच स्टेटमेंट, ये भी कंडीशनल स्टेटमेंट है, लेकिन ये तीनों एक साथ काम करते हैं, इन तीनों का एक ही साथ वर्क भी किया जाता है। स्विच स्टेटमेंट इंडिविजुअल भी वर्क करता है। तो स्विच स्टेटमेंट को हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में कवर करेंगे, लेकिन ये जो if statement है, else statement है और एल्स if statement है, इन तीनों को हम इस ट्यूटोरियल में क्लियर करेंगे विद प्रॉपर प्रैक्टिकल। अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्टेटमेंट से, जो कि है if statement. If statement to specify a block of C plus plus code to be executed if a condition is true.
आसान भाषा में क्लियर करते हैं कि if statement क्या करता है, आपको एक ट्रू वैल्यू देता है अगर आपकी कंडीशन फुलफिल होती है तो। नॉर्मली प्रैक्टिकल से समझते हैं, जैसे आप इसका सिंटैक्स देखो, सिंटैक्स पे अगर हम ध्यान दें तो सबसे पहले हमने क्या लिखा, इफ, फिर हम देंगे हमारी कंडीशन, और अगर ये कंडीशन हमारी मैच होती है तो ये हमारा ट्रू वैल्यू है जो कि एज अ स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे लिखा है। तो अगर ये मेरी कंडीशन मैच होती है तो ये जो वैल्यू मैंने इसके अंदर दी है, जो स्टेटमेंट दिया है, वो as a true value screen पे शो करेगा। अगर प्रैक्टिकल यहाँ पे बात करें तो मान लो कि मेरे पास स्टूडेंट्स का डेटा है, स्टूडेंट आया मेरे पास और उसने अपने मार्क्स लिखे। अब मैंने यहाँ पे कंडीशन दी है कि अगर इसके जो मार्क्स है अगर वो ग्रेटर देन है 250 के तो ये पास है। मैं यहाँ पे कंडीशन क्या दे रहा हूं कि इफ जो भी ये मार्क्स है अगर ये ग्रेटर देन है 250 तो यहाँ पे आउटपुट हमें देना है कि ये पास है, ठीक है। लेकिन ये कब होगा, अगर ये कंडीशन मैच होगी, यानी कि उसके जो मार्क्स है या तो वो 250 हो, 250 से ज्यादा हो, 251, 252, 260, 300, 400, इस तरीके से अगर उसने मार्क्स लिखा है तो ही हमारा ये स्टेटमेंट यहाँ प्रिंट होगा। अगर इसने कुछ और यहाँ पे आंसर दे दिया, जैसे आंसर दे दिया इसने 200, अब यहाँ पे मान लो कंडीशन क्या है कि इसने यहाँ पे दे दिया 200, मेरी कंडीशन क्या है कि अगर ये मार्क्स ग्रेटर देन है 250 के तो यहाँ पे ये आउटपुट देगा, लेकिन अगर इसने मार्क्स लिखे हैं यहाँ पे 200 तो ये तो मेरी कंडीशन से मैच नहीं हुआ, तो यहाँ पे ये इस स्टेटमेंट को, इस ट्रू वैल्यू को प्रिंट नहीं करेगा। यही चीज प्रॉपर टर्बो सी में करके देखते हैं, तब आपको ये और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, और यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो हमारा बेसिक सेट ऑफ सिंटैक्स है वो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब सबसे पहली चीज क्या है कि मुझे एक मार्क्स का वेरिएबल बनाना है और यूजर को मैं बोलूंगा आप अपना मार्क्स वहां पे लिखो। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल ले लेता हूँ इंट, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मार्क्स, ठीक है। ये हमने एक वेरिएबल लिया। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सी आउट लिखता हूँ, जिसकी मदद से मैं यूजर को बोलता हूँ कि एंटर योर मार्क्स। हमने यहाँ पे क्या लिखा, एंटर योर मार्क्स, ठीक है। ये हमने इस तरीके से एक नरेशन यहाँ पे दे दिया। फिर मुझे यूजर से इनपुट लेना है, तो इनपुट लेने के लिए हम क्या यूज करते हैं, सिन। यहाँ पे हमने क्या दिया, ये वाला ऑपरेटर दिया, और यहाँ पे सिंपली हमने इस वेरिएबल को जो कि मार्क्स है ये मैंने डाल दिया ताकि इसके अंदर वो जो वैल्यू है जो यूजर डालेगा वो स्टोर हो जाए। अब मैं कंट्रोल एफ नाइन करूंगा तो एंटर योर मार्क्स, और यहाँ पे यूजर क्या करेगा, अपने मार्क्स जैसे 200 है या फिर मान लो 250 है वो यहाँ पे डालेगा, और जब हम एंटर करेंगे तो हमें यहाँ पे रिजल्ट आना चाहिए। लेकिन अभी हमने यहाँ पे कोई भी if statement use नहीं किया। अब यहाँ पे हम if statement use करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा सिंपली इफ, इसके बाद मुझे क्या देना है, कंडीशन। कंडीशन क्या है कि अगर इसके जो मार्क्स हैं जो यूजर डाल रहा है अगर ये ग्रेटर देन है 250 के, तो यहाँ पे रिजल्ट ये होना चाहिए कि ये पास है। तो हमने यहाँ पे लिखा सिंपली सी आउट और यहाँ पे हमने लिख दिया डबल क्वोट्स में पास, इस तरह से। अब मैं यहाँ पे कंट्रोल F9 करूंगा और यहाँ पे एंटर योर मार्क्स, तो उसने अपने मार्क्स लिखे 260, 250 से ज्यादा है, हमारी कंडीशन मैच हो गई, तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा पास। अब यहाँ पे आप एक बार कोड पे ध्यान दो। नॉर्मली हमने क्या किया, हमने इफ लिखा, अगर जो भी मार्क्स यूजर ने डाले, मार्क्स यूजर ने डाले यहाँ पे जो भी मार्क्स यूजर ने डाले, अगर वो ग्रेटर देन है 250 के, ये क्या है, ये पोर्शन है हमारा कंडीशन, तो यहाँ पे इफ का जो कोड है वो रन करना स्टार्ट कर दो। कोड रन करने के लिए हमने क्या दिया यहाँ पे दो मिडल ब्रैकेट्स, जिसे हम करली ब्रैकेट भी बोलते हैं, तो एक हुआ स्टार्टिंग करली ब्रैकेट, एक हुआ क्लोजिंग करली ब्रैकेट हमने दिया, और इसके अंदर आउटपुट देने के लिए हमने सी आउट यूज किया, जिसकी मदद से हमने पास को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया। आप चाहो इसे और अच्छा बनाना तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कॉन्ग्रेट्स यू आर पास, इस तरह से हमने लिख दिया। हमने किया कंट्रोल F9, यूजर ने मार्क्स डाले 280, एंटर किया कॉन्ग्रेट्स यू आर पास। तो इस तरीके से हम यहाँ पे if statement का यूज कर पा रहे हैं। आई होप कि इसमें आपका कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं else statement की। देखो अभी हम स्क्रीन पे चलेंगे, वहां पे प्रॉपर नरेशन भी देखेंगे, लेकिन आई थिंक कि अभी आप एल्स का प्रैक्टिकल इजीली समझ जाओगे। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको ध्यान देना, मैंने यहाँ पे क्या किया है कि यूजर को एक ट्रू वैल्यू के लिए मैंने यहाँ पे कंडीशन दिया कि यूजर ने जो भी मार्क्स यहाँ पे लिखे अगर वो ग्रेटर देन है 250 के तो ये आउटपुट आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे कोई भी फॉल्स वैल्यू नहीं दिया कि अगर यूजर ने 200 लिखा जो कि हमारी कंडीशन को मैच नहीं करता, मतलब हमारी कंडीशन क्या है कि 250 से ज्यादा हो तो ये आना चाहिए, लेकिन अगर 250 से कम डाल दिया उसने, यानी कि एक ऐसा रिजल्ट दे दिया जो कि फॉल्स वैल्यू की तरफ जा रहा है, यानी इसके अपोजिट में जा रहा है, तो वहां पे मैं क्या आंसर प्रिंट करूं, तो उसके लिए हम else statement का यूज कर सकते हैं। तो इफ का मतलब क्या है, यदि ऐसा हो, एल्स मतलब इसके अलावा, तो इफ हमारी कंडीशन मैच हुई तो ये होगा, एल्स यानी इसके अलावा ये होगा। तो हम यहाँ पे आते हैं और एल्स लिखने का सिंपल सा तरीका क्या है कि आप इफ के बाद सिंपली आपको यहाँ पे एल्स लिख देना है इस तरह से, और फिर आप सिंपली अपना आउटपुट यहाँ शो कर सकते हो, आपको करली ब्रैकेट देने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती। तो हमने लिखा सी आउट और हम देंगे ऑपरेटर, और हमने यहाँ पे लिखा सॉरी यू आर फेल, इस तरह से हमने यहाँ पे डाल दिया। अब मैं यहाँ पे कंट्रोल F9 करूंगा, मार्क्स अगर मैं डालता हूं 260, 250 से ज्यादा है तो यहाँ पे लिख के आएगा कॉन्ग्रेट्स यू आर पास। लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिख दूं 249, 250 से ज्यादा चाहिए हमें, तो मैंने यहाँ पे लिखा है 249, अगर मैं 249 लिख दूं और एंटर करूं तो सॉरी यू आर फेल।
तो एल्स किस लिए यूज किया जाता है? फॉल्स वैल्यू के लिए। जिस तरीके से इफ कंडीशन हमारी ट्रू वैल्यू को शो करता है, एल्स हमारी फॉल्स वैल्यू को शो करता है। अगर हमारी कंडीशन मैच हुई तो ये होगा, एल्स ये प्रिंट होगा, यानी कि फॉल्स वैल्यू। आई होप कि ये दोनों का जो पॉइंट है वो आपको क्लियर हो गया हो। अब इसका नरेशन भी यहाँ पे भी थोड़ा क्लियर कर लेते हैं, फिर हम एल्स इफ को क्लियर करेंगे। तो नॉर्मली यहाँ पे अभी हमने if statement को समझा। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं else statement की, तो यहाँ पे देखो if statement use for true value and else statement use to represent false value. यहाँ पे मैंने यूज नहीं लिखा है, तो यहाँ पे आप लिख लेना जब भी आप लिखोगे। तो यहाँ सिंटैक्स की अगर मैं बात करूं तो हमने इफ लिखा, फिर कंडीशन दी और ट्रू स्टेटमेंट दे दिया। और अगर ये कंडीशन हमारी मैच नहीं होती तो फिर हमारा एल्स में जो भी स्टेटमेंट हमने दिया है फॉल्स वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए, वो हमने यहाँ दे दिया। इसी तरीके से भी हमने प्रैक्टिकल किया, इफ लिखा, ये रही हमारी कंडीशन, कंडीशन ट्रू हुई तो ये प्रिंट होगा, और अगर ये ट्रू नहीं हुई तो यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, एल्स वाला स्टेटमेंट, जैसा कि अभी हमने करके देखा था। 260 डाला तो पास आ गया या फर्स्ट आ गया, और मान लो कि अगर यहाँ पे 249 डाल दिया, उससे कम डाल दिया तो यहाँ पे फेल आ गया। तो इफ और एल्स का कॉन्सेप्ट आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं सबसे मेन टर्म की, जो ज्यादातर यूज होता है, एल्स if statement. आसान भाषा में आप ये समझिए कि आप if statement की मदद से सिर्फ एक कंडीशन दे सकते हो, लेकिन अगर आप एल्स इफ का यूज करो तो आप मल्टीपल कंडीशन दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि अभी हम सिर्फ ये कंडीशन दे रहे हैं कि या तो पास हो या तो फेल, एक ट्रू वैल्यू पास है और उसके रिस्पेक्ट में फॉल्स वैल्यू क्या है, फेल, यानी कि एक ट्रू एक फॉल्स। अब मान लो कि आपका प्रैक्टिकल कुछ ऐसा है कि डिफरेंट मार्क्स हमें देने हैं, जैसे स्टूडेंट है उसने मान लो कि अगर 300 से ज्यादा मार्क्स अटेम्प्ट किए तो हमने उसे एक ट्रू वैल्यू दे दिया फर्स्ट, अगर 245 से ज्यादा लेके आए तो हमने दिया सेकंड, अगर 150 से ज्यादा लेके आया थर्ड, और 150 से नीचे लेके आया तो फेल। तो अब यहाँ पे मैं कितनी कंडीशंस के साथ डील कर रहा हूँ, चार कंडीशंस के साथ। पहली कंडीशन जो कि फर्स्ट रिप्रेजेंट कर रही है, दूसरी कंडीशन जो कि सेकंड, तीसरी कंडीशन जो कि थर्ड, और चौथी कंडीशन हमें फेल रिप्रेजेंट करके दे रही है। तो बेसिकली अगर हमें मल्टीपल कंडीशंस डालनी है एक कोड के अंदर में, तो वहां पे हम एल्स इफ का यूज करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप सिंटैक्स को समझो, हमने यहाँ पे लिखा इफ और सिंपल हमने एक कंडीशन दी, अगर ये कंडीशन मैच हुई तो ये स्टेटमेंट प्रिंट होगा। लेकिन मान लो कि मेरे पास डिफरेंट कंडीशन है तो मैंने फिर से एल्स इफ यूज किया। मैं क्या यूज कर रहा हूं, एल्स इफ, और इसकी मदद से मैं एक और कंडीशन दे रहा हूं। अब अगर मेरी ये कंडीशन हुई तो ये प्रिंट होगा, नहीं तो ये कंडीशन मैच हुई तो ये प्रिंट होगा। फिर यहाँ पे मैंने दिया एक और एल्स इफ, जिसकी मदद से मैं एक और कंडीशन दे सकता हूँ। और अगर मैं और कंडीशन देना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे तीन कंडीशन दी है, मुझे और कंडीशन देनी है तो मैं फिर से एल्स इफ यूज कर सकता हूँ। तो आप जितनी चाहे उतनी कंडीशन दे सकते हो एल्स इफ की मदद से। और इसके बाद हमने सिंपली एल्स दिया, यानी कि अगर इन तीनों में से कोई भी कंडीशन मैच नहीं हुई तो यहाँ पे आप एल्स यानी कि इन सब के रिस्पेक्ट में एक फॉल्स वैल्यू ये रिप्रेजेंट कर देना। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कोड की, तो मैंने यहाँ पे लिखा इफ जो मार्क्स यूजर डाल रहा है अगर वो 300 से ज्यादा है तो आएगा फर्स्ट, अगर वो 250 से ज्यादा है तो आएगा सेकंड, अगर वो 150 से ज्यादा है तो आएगा थर्ड, और नहीं इन तीनों में से कोई भी कंडीशन नहीं डाली, यानी कि इससे भी कम मार्क्स अगर उसने डाल दिए तो क्या कर देंगे, उसे बोलेंगे घर जाओ, यानी कि आप फेल हो गए। तो बेसिकली यहाँ पे हम इस कोड को प्रैक्टिकली करके देखते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट कैसा आता है। तो नॉर्मली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारा कोड लिखा है, लेकिन आप कंफ्यूज ना हो तो इसके लिए मैं इसको पूरे को इरेज ही कर देता हूँ, ज्यादा बेटर रहेगा। तो हमने सेलेक्ट किया और शिफ्ट डिलीट की प्रेस किया, जिससे ये पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा। इसको भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, शिफ्ट डिलीट करता हूँ, ये हो जाएगा डिलीट। अब यहाँ पे आते हैं इस टर्म पे। सबसे पहले कंडीशन क्या है फर्स्ट के लिए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इफ। पहली कंडीशन क्या है, जो ये मार्क्स यूजर डालेगा अगर ये ग्रेटर देन है 300 के तो यहाँ पे क्या आएगा फर्स्ट। ये हुआ सिंपल, हमने करली ब्रैकेट किया और सी आउट की मदद से हम यहाँ पे कर देते हैं फर्स्ट, इस तरह से, ठीक है, हमने ये डाल दिया। आप चाहो इस तरह से लिखना congrats you are first, congrats you are second, तो वो भी आप लिख सकते हो, जितना आपको नरेशन लिखना आप लिख सकते हो। ये हमने किया। इसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसी सेट को, ये जो पूरा कोड है इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, कंट्रोल की को होल्ड करेंगे और टर्बो सी में आपको कंट्रोल की को होल्ड करके इंसर्ट बटन प्रेस करना है। इसके बाद हम यहाँ पे आएंगे और मैं यहाँ पे एंटर करूंगा और शिफ्ट होल्ड करके इंसर्ट प्रेस करूंगा पेस्ट करने के लिए। तो कंट्रोल इंसर्ट से होता है कॉपी और शिफ्ट इंसर्ट से होता है पेस्ट। अब अगर आपको ये शॉर्टकट यूज करना है तो आप कर सकते हो, नहीं करना तो आप सिंपली लिख भी सकते हो। तो अब यहाँ पे हमारा दूसरा सेट क्या है, एल्स इफ। देखो ऊपर में हमने इफ यूज किया, ये रहा। इसके बाद हमने क्या यूज किया यहाँ पे, एल्स इफ, दूसरी कंडीशन के लिए। एल्स इफ, इफ ये कंडीशन मैच होती है तो ये स्टेटमेंट आएगा, नहीं तो ये कंडीशन अगर मैच होती है जो कि क्या है 245, मैं डाल रहा हूं 245 कि अगर मार्क्स 245 से ज्यादा है तो सेकंड आना चाहिए। तो हम यहाँ पे आएंगे, हमने सिंपली किया इसको कट और हमने लिख दिया सेकंड। इसके बाद इस बार मैं कॉपी पेस्ट नहीं करता, ठीक है, ऐसे लिख देते हैं। एल्स इफ हमने लिखा और हमने यहाँ पे लिखा अगर मार्क्स ग्रेटर देन है 150 के, ये हमारी हुई तीसरी कंडीशन। तो यहाँ पे आप प्रिंट कर दो सी आउट की मदद से थर्ड, ठीक है। तो हम इसे क्या करेंगे, डबल कोट्स के अंदर हमने लिखा थर्ड और हमने किया इसे क्लोज। इसके बाद हम नीचे आए और मान लो कि तीनों में से कोई कंडीशन मैच नहीं हो रही, उसके मार्क्स उसने इससे भी कम डाल दिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम लिखेंगे एल्स और हम उससे बोलेंगे सी आउट में घर जाओ, ठीक है, आप फेल हो गए हो। इस तरह से हमने एक स्टेटमेंट यहाँ पे दे दिया। अब हम F9 करते हैं तो प्रोग्राम हमारा सक्सेस बता रहा है, अच्छी बात है। एंटर करते हैं, कंट्रोल F9 करते हैं तो एंटर योर मार्क्स, तो मैं यहाँ पे जो मार्क्स है वो डाल देता हूँ। तो मैंने मार्क्स यहाँ पे डाले 320। जैसे मैं एंटर प्रेस करूंगा यहाँ पे आ जाएगा फर्स्ट। दूसरा चेक करते हैं, कंट्रोल F9 किया 245 से ज्यादा, तो मैं डाल देता हूँ 246 सेकंड। फिर हमने एंटर किया, कंट्रोल F9 करेंगे नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे यहाँ पे कि हमने डाल दिया 160, तो यहाँ पे आ जाएगा थर्ड। और मान लो कि अगर मैं डाल दूं इनसे भी कम मार्क्स 120, तो घर जाओ, आप फेल हो गए हो। तो इस तरीके से अगर मुझे मल्टीपल कंडीशंस प्रिंट करानी है तो आप यहाँ पे इस टर्म का यूज कर सकते हैं। आई होप कि ये भी पूरा कोड आपको विजिबल हो रहा होगा। तो यहाँ पे नॉर्मली हमने क्या किया, सबसे पहले हमने एक वेरिएबल ले लिया मार्क्स, जिसमें हम यूजर के थ्रू मार्क्स को स्टोर कर सके। फिर हमने सी आउट की मदद से उसे इंस्ट्रक्शन दिए कि एंटर योर मार्क्स, और सिन की मदद से हमने यूजर से इनपुट ले लिया। फिर हमने यूजर से पहली कंडीशन ली यहाँ पे इफ की मदद से, और अगर ये कंडीशन मैच होती है तो फर्स्ट, नहीं तो हमने यहाँ पे दिया दूसरा कंडीशन सेकंड के लिए। इसके अलावा हमने यहाँ पे दिया तीसरा कंडीशन थर्ड के लिए। और अगर इन तीनों में से कोई भी कंडीशन हमारी मैच नहीं करती, इन तीनों में से कोई भी कंडीशन मैच नहीं कर रही, तो हम यहाँ पे एल्स वाला जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं। सो आई होप कि ये जो पॉइंट है वो आपको क्लियर हुआ हो, और आप इसे नोट डाउन करना चाहते हो तो कर सकते हो। इफ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, क्योंकि लास्ट चैप्टर हमने ऑपरेटर्स का पढ़ा था और अभी हम आगे काफी सारे ऑपरेटर्स पढ़ेंगे, जैसे लॉजिकल ऑपरेटर भी हो गया, डिफरेंट ऑपरेटर्स हो गया, उनमें हमें इफ का कॉन्सेप्ट पता होना जरूरी है ताकि हम उस प्रैक्टिकल को और अच्छे से कर सकें। सो आई होप कि if statement, else statement और एल्स if statement तीनों ही टर्म आपको क्लियर हो गए हों और इस वीडियो में आपका डाउट ना रहा हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।